चलिए आज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर, और आज विशेष करके CLAT 2022 के बारे में हम बताने जा रहे हैं। यह क्लास 12 का जो एग्जामिनी है, जो अभी अपीयर होने वाले हैं, वह दे सकते हैं, अथवा जो पास आउट हो चुके हैं क्लास 12, चाहे उसका स्ट्रीम कुछ भी हो, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या साइंस हो, यह तीनों स्ट्रीम के लिए CLAT common law admission test होने वाला है, जो जून में होगा। हम पूरा डिटेल जानेंगे उसके बारे में, और उसको आगे बताने से पहले यह केवल बताते हैं कि जो क्लास 12 के बच्चे हैं वो बाद में सीधे बीए, बीएससी ये सब करते हैं। आप 5 इयर्स का ये इंटीग्रेटेड कोर्स है लॉ के लिए, आपको कम से कम 4 लाख से लेके 18 लाख तक पैकेज मिल सकता है, इससे ज़्यादा हो सकता है, कम नहीं होगा, और एक ब्राइट फ्यूचर की ओर आपको ये ले जाएगा। क्लास 12 के बाद 5 इयर्स का प्लान है, पूरा जो पढ़ाई है उसमें लगभग खर्च जो आता है वो 12 लाख से लेकर के 15-16 लाख तक जाएगा अकॉर्डिंग टू कॉलेज। इसको भी हम जानेंगे, लेकिन पहले देखेंगे इसका सिलेबस क्या है, कैसे हम क्रैक कर सकते हैं Examination को, और हमारा फ्यूचर इसमें कितना ब्राइट हो सकता है। तो 12 के लिए खासकर बताने जा रहे हैं, आप उसको देखिए, हम उस साइट पर लेके चलते हैं आपको, उसके बाद बताने की कोशिश करते हैं।
हैं Examination आप जो देने वाले हैं इसके एडमिशन के लिए, उस जगह आप यहाँ इस प्लेटफॉर्म से जा सकते हैं। ये सीधा ऊपर में दिख रहा है आपको, जो पेज है Nlu यानी National Law University, और उसके बाद इस जगह से आप आगे एक्सेस कर सकते हैं, अथवा CLAT सीधे टाइप करेंगे ब्राउज़र में तो आएगा। यहाँ पर देखिए एक लोगो है, उसके साथ साथ हम सीधी बात, बात कर रहे हैं आपसे। अगर हम अप्लाई करने वाले हैं तो यहाँ पर क्लिक HERE का ऑप्शन है, इस पर जाएंगे। लेकिन उसके पहले आप जानिए कि यहाँ जो आपके लिए कुछ मैसेज है उसको देखिए। Registration for the examination is open for from 1st January 2022 and closes on 9th May 22, यानी 9th May 22 तक यह Registration Open है आपके लिए। जो अपीयरिंग कैंडिडेट है क्लास 12 का अथवा पास आउट है किसी भी स्ट्रीम में, वो इस फॉर्म को भर सकता है, फिल कर सकता है, अप्लाई कर सकता है Examination में अपीयरिंग होने के लिए। The exam will be conducted on 19th June from 2 PM to 4 PM। 2 घंटे का एग्जाम है जो 19th June को इनके साइट पर दिखा रहा है।
अब इम्पॉर्टेंट Events में है Applications Open कहाँ से, 1 January 2022 से चल रहा है। हम आज जो अभी वीडियो बना रहे हैं वह अप्रैल का मंथ है और फिफ्थ अप्रैल को हम यह बना रहे हैं। अभी आपके पास टाइम है, आप बिल्कुल भरिए और एक बहुत बहुत अच्छे फ्यूचर की ओर ये आपको ले जाएगा। Application Deadline 9th May जो अभी हम लोग चर्चा किए, CLAT 2022 Examination जो है 19 June को होने वाला है। इस The Consortium लिखा हुआ है। सो, अ, ये इस्टेब्लिशमेंट कब कब हुआ, ये 19 August 2017 को, अ, ये एस्टेब्लिश हुआ है और legal education in the country, अ, के लिए है। मतलब आप लॉ की डिग्री यहाँ से 5 इयर्स कोर्स के साथ कर सकते हैं। ऐसे बीए के बाद और बीएससी के बाद भी होता है, बीकॉम के बाद भी होता है, लेकिन आप प्लस टू के बाद सीधे 5 इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स में जा सकते हैं। अब आगे देखिए, हाँ एक चीज़ और है, इसके अंतर्गत 21 कॉलेज है पूरे भारत में, यानी इंडिया में 21 कॉलेज हैं लॉ के, National Law University, जो आपको प्रोवाइड करेगा इंटीग्रेटेड कोर्स जो है, अ, लॉ के लिए अंडर ग्रेजुएट। ये पोस्ट ग्रेजुएट भी करवाते हैं, लेकिन आप अंडर ग्रेजुएट में जाएंगे आफ्टर 12। और उसके बाद फिर एक और कॉलेज है National Law University Delhi, वो खुद का अपना एग्ज़ाम लेता है, वो CLAT के द्वारा नहीं लेगा, तो उसके लिए अलग से, अ, आप जानकारी प्राप्त करेंगे तो हम, अ, बना देंगे उसका वीडियो। लेकिन ये 21 कॉलेज में आप यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं, National Law University में। अब गवर्निंग बॉडी है, ये सब देखना नहीं हमको, हम सीधे बात करते हैं कि यहाँ एलिजिबिलिटी क्या है। अंडर ग्रेजुएट का जो प्रोग्राम है आपके पास, एलिजिबिलिटी क्या है। पोस्ट ग्रेजुएट हम अभी देख नहीं रहे हैं, तो एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी में जब जाएंगे तो देखिए, there will be no upper age limit for under graduate program in CLAT 2022। कोई अपर एज लिमिट नहीं है, कोई भी स्टूडेंट जा सकता है, लेकिन नेचुरल है कि जो 12 क्लास में अपीयरिंग, अ, होने वाले हैं, जो अभी अप्रैल मई में उनका एग्ज़ाम होने वाला है, वो अपीयर कर लें अपने को, नहीं तो फिर जो पास आउट हैं, 1 ईयर पास आउट पहले से हैं, वो कर सकते हैं। सेकेंड में है as regards minimum percentage of marks in the qualifying examination plus 2 और एन इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, अगर डिप्लोमा भी किए हैं तो आप जा सकते हैं, याद रखें। The candidates must have secured 45% marks और its equivalent grade in case of candidates belonging to general, OBC, PWD, NRI, PIO, OCI categories. 45% minimum cut off है इसके एग्जाम को, अ, भरने के लिए, एग्जाम के फॉर्म को भरने के लिए। 40% है in the case of S C S T categories.
तो आप किसमें हैं आप देख लीजिए। थर्ड नंबर में candidates who are appearing in the qualifying examination in March April 2022 are also eligible to appear in CLAT. हम पहले बात कर चुके हैं, जो अभी आप अपीयर हो रहे हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं। They shall be required to produce an evidence of their passing the qualifying examination at the time of admission. वो नेचुरल है, आपका रिजल्ट आउट हो जाएगा उस समय तक प्लस टू का, और आप जब एडमिशन लेने जाएंगे तो आपके पास प्लस टू का रिजल्ट हाथ में रहेगा। Failing which they shall lose their right to consider for admission. खैर फेल करने के बाद एडमिशन नहीं होगा, बस इतनी सी बात है। और वो क्यों फेल होगा कोई भी। द रिजल्ट फोर नंबर में है, the result of the qualifying examination shall be submitted by the candidate at the time of admission. ये उसी बात को कह रहा है। फाइव नंबर में in case of equal marks the, खैर अगर कोई इक्वल मार्क्स है तो वो कैसे करेंगे, उनका वेटेज वो हिसाब से लिखा हुआ है। हायर एज है, कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ ऑफ लॉट्स है, ये सब है। तो खैर एलिजिबिलिटी जो है प्लस टू और 45% मार्क्स, अगर आप एस सी एस टी नहीं है, एस सी एस टी हैं तो केवल 40% मार्क्स में आप जा सकते हैं, राइट। तो आपके लिए golden opportunity. Syllabus and guide बहुत अच्छा है, इसका सिलेबस भी आप देखिए। अंडर ग्रेजुएट जो कोर्स ये कराएंगे, जो एग्जाम होगा आपका 2 आवर टेस्ट होगा विथ 150 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये वाला जो नीचे का, का लाइन है यहाँ तक, वह देखना है। 150 multiple choice question carrying 1 mark each, यानी 150 क्वेश्चन एक एक अंक का, यानी 1 मार्क का रहा तो 150 मार्क्स आपको अलॉट किए जाएंगे maximum. But there shall be negative marks of 0.25 for every wrong answer, यानी रॉन्ग आंसर के अगेंस्ट आपका वन बाई फोर मार्क्स यानी 0.25 मार्क्स काट लिए जाएंगे। यानी अगर 4 क्वेश्चन आपका रॉन्ग हो गया तो एक नंबर आपका कट जाएगा। These question would be divided across the following five sub, five subjects. देखिए इंग्लिश लैंग्वेज जो एकदम सभी एग्जाम में आता ही आता है, current affairs including general knowledge, आपको जानकारी रखनी चाहिए, न्यूज वगैरह देखते होंगे उससे आप काम कर लेंगे। लीगल रीजनिंग, लीगल रीजनिंग जो बच्चे को कम जानकारी रहता है तो उसी हिसाब से क्वेश्चन सेट होता है, जो आपके माइंड में क्या लीगल उसका रिस्पॉन्स होगा वो देना है यहाँ पर। और याद रखिए सभी पैसेज में रहते हैं, यह सभी जो रहेगा वह पैसेज दिया जाएगा, उस पैसेज से ही वह क्वेश्चन बनाया जाएगा और उस क्वेश्चन को आपको रिप्लाई करना है। लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, ये 5 क्राइटेरिया है, कैटेगरीज है जिसमें क्वेश्चन रहेगा, यानी सैंपल ये दिया हुआ है इस तरह। इंग्लिश लैंग्वेज, ये हम पहले बता चुके कि आपका जो, जो भी रहेगा, जो कैटेगरी अभी हम पढ़ रहे थे वो सभी में पैसेज रहेगा, आप उसको पढ़िए और उसके बाद क्वेश्चन का आंसर दीजिए, उसी के ऊपर क्वेश्चन बेस्ड रहेगा और आपको 1 मार्क का क्वेश्चन सभी को चेक करना है कि राइट आंसर क्या है। सो स्टैंडर्ड 12 के कैटेगरी का रहेगा, यानी लेवल का रहेगा, इसलिए बहुत दिक्कत उसमें नहीं आने वाला है। करंट अफेयर में भी आपको 450 वर्ड्स का पैसेज दिया जाएगा, वह आप देखिए, उसके माने सभी, सभी आपको पैसेज दे देगा और उसको पढ़ना है आपको, कोई अलग से क्वेश्चन नहीं, उसमें आंसर है, उसी आंसर को निकालना है और आपको क्वेश्चन सोल्व करना है। देखिए लॉजिकल रीजनिंग में भी वही चीज़ है। सो ये हो गया आपका पूरा का पूरा syllabus and guide. Question paper format आप देखेंगे तो आपको खुद मिल जाएगा इस साइट पर क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट जो हम अभी बता रहे थे। प्रत्येक पैसेज में आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, उस क्वेश्चन को उसी पैसेज से आंसर निकाल के चेक करना है, राइट। आप समझ गए होंगे। सैंपल क्वेश्चन हम इसलिए नहीं खोलें कि वो लगभग 70-72 पेजेस का हो जाता है, तो आप इसको खुद देख लेंगे। इंस्ट्रक्शन जो भी था वो हम बता चुके हैं आपको। लर्निंग टूल्स एंड मटेरियल्स पर आप जा सकते हैं। पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएट की बात अभी हम यहाँ पर नहीं करेंगे। सो अब आप अगर जाने वाले हैं इसको फॉर्म फिलअप करने के लिए, तब क्या करना है उसको देखिए। तब हम लोग को जाना है अंडर ग्रेजुएट में, और अंडर ग्रेजुएट में जाके हम अप्लाई करने वाले हैं। देखिए आगे मेन पेज पर सीधे CLAT से भी जा सकते हैं। यहाँ पर क्लिक HERE में अगर करते हैं हम तो स्ट्राइक करेंगे, देन पेज खुलेगा। अगर लॉगिन पहले से है तो मोबाइल नंबर पासवर्ड डाल के आप लॉगिन हो सकते हैं यहाँ से, लेकिन हम रजिस्टर करने वाले हैं क्योंकि न्यू रजिस्ट्रेशन है हमारा। So do not have an account then register here. So register में आएगा आपका, देखिए नेम है, your name, mobile number, email ID, password, confirm password and register. जैसे रजिस्टर करेंगे आप, अभी हम आपको दिखा देते हैं। जैसे योर नेम हम अगर लिखते हैं, अपना ही नाम को लिख देते हैं, देन हम अपना नाम लिख दिए। उसके बाद फिर देखिए, उसके बाद मोबाइल नंबर है, तो मोबाइल नंबर हमने डाला, ये आपको सब दिखेगा, इसमें कुछ हिडन चीज़ नहीं है जो हम नहीं दिखाएं आपको, आप देख लीजिए। ईमेल आईडी भी है, पासवर्ड हम अपने से रख लेते हैं कुछ भी, देन पासवर्ड भी रखे हैं, इस पासवर्ड को कंफर्म कर लिया, देन रजिस्टर करते हैं। Your account is successfully created, you will be receiving an O T P in your registered. आ गया, आप ओ टी पी देख रहे हैं fifty four zero five five eight five forty five five eight आ रहा है। Use the O T P to activate your account. चलिए अब हम लोग इस पर आगे बात करते हैं। ओके पर क्लिक करते हैं। अब ओ टी पी जो था five four zero five four zero five five eight ये है ओ टी पी। अब हम एक्टिवेट कर लेते हैं। अकाउंट एक्टिवेटेड, ओके। अब आपको करना क्या है, अब हम लॉगिन करेंगे। देखिए मोबाइल नंबर हमारा लिया हुआ है ऑलरेडी, पासवर्ड, देन लॉगिन कर लेते हैं। देखिए लॉगिन करने के बाद तक हम जाएंगे, उसके बाद आपसे फिर एक बार वही बात बता रहे हैं कि आप इसको अगर आपको कुछ भी थोड़ा सा भी समझ है तो आप एक बार अपना फ्यूचर इस लाइन में ले जाएं। बहुत सुंदर है, आपको पैसे की दिक्कत नहीं होगी क्योंकि हर एक बैंक इसके लिए आपको लोन प्रोवाइड करेगा। Welcome Sudarshan Sharma to the CLAT 2022 application process. Candidates are advised to check that they fulfil eligibility conditions. जो भी कंडीशन था वो भी हम लोग देख चुके हैं। उसके बाद फिर आइए आप देखिए दो ऑप्शन है, पीजी के लिए और यूजी के लिए। यहाँ पर under graduate five years and one year PG के लिए। हम पीजी की बात ही नहीं कर रहे हैं। सो अंडर ग्रेजुएट में जाएं, अप्लाई फॉर CLAT में जाएं, then you have selected to apply for under graduate courses, please confirm, okay कर दें। उसके बाद देखिए अब यहाँ से आप ध्यान दीजिए, अब इसके बाद आपको बढ़ना है, आप खुद करेंगे इसको। पर्सनल इंफॉर्मेशन, फोटोग्राफ अपलोड करना है, इसमें जेपीजी फॉर्म फोटो अपलोड होगा। आप किसी कागज़ पर अपना साइन करके फ़ोटो खींच के यहाँ अपलोड कीजिए। इसके बाद अप्लीकेंट नेम इन फुल आप लिखेंगे, जो आपका नाम है, प्लस टू सर्टिफिकेट के जो या टेंथ सर्टिफिकेट जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग। जेंडर में लिखिए, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से है वो सेलेक्ट कर लीजिए, father's name, mother's name, nationality, ये सब आप भर सकते हैं, आराम से भरिए। अगर S C S T O B C हैं तो आप सर्टिफिकेट अपलोड करें। उसके बाद पी डब्ल्यू डी ये सब आप देखिएगा। और तब आप जब सेव एज ड्राफ्ट करेंगे तब आप आएंगे कम्युनिकेशन डिटेल्स, यानी कि आपका करस्पॉन्डेंस जो पेपर जाने वाला है, जो आपका कॉल लेटर आएगा वो किस एड्रेस पर आएगा उसको भरना है। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल्स, अगर आप देखिए क्वालिफाइंग में क्या है, मंथ ऑफ पासिंग, ठीक है, अगर आप पहले से पास आउट हैं तो मंथ ऑफ पासिंग, और यहाँ पे है ईयर ऑफ पासिंग, किस ईयर में आप पास किए हैं। अगर अपीयरिंग है तो यहाँ पर अपीयरिंग का भी ऊपर में आ रहा है, तो अपीयरिंग में हम लोग क्लिक करके यहाँ अपीयर कर देंगे।
राइट। अपीयर करने के बाद फिर आपको जो मांग रहा है मंथ ऑफ पासिंग, तो जिस मंथ में आपका रिजल्ट है वो मान लीजिए जून में आने वाला है तो जून दे दीजिएगा आप यहाँ। ईयर ऑफ पासिंग 2022, अगर इस साल के आप एग्जाम नहीं हैं, अपीयरिंग कैंडिडेट हैं तो ऑलरेडी पहले से पास हैं तो आपके पास सब कुछ है, परसेंटेज भी, भी आप डाल देंगे। सो प्रीफ्रेंसेस वगैरह है, देखिए टेस्ट सेंटर का भी प्रीफ्रेंसेस है। फर्स्ट टेस्ट सेंटर आप कहाँ चाहते हैं, इतने जगहों पर है तो आप कहीं भी टेस्ट सेंटर ले सकते हैं। तो ये आपको पूरी बात बता चुके, आप अप्लाई करें प्लस टू अपीयरिंग और प्लस टू पास आउट के लिए, फिर बाद में देखते हैं। आज के लिए थैंक यू।